कल इंडिया और bangladesh का 2nd Test match Dhaka में खेला जाएगा। पहला टेस्ट मैच इंडिया ने बहुत अच्छे रन से जीत गई थी। इस मैच में एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। अगर आप क्रिकेट के फैन हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और बेल आइकन को दबाइए। कल सुबह 9 बजे से इंडिया और bangladesh का दूसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा। इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा खेलते नजर नहीं आएंगे। आखिरी वनडे मैच में हाथ में के अंगूठे में चोट लगी थी, जिससे उनका अंगूठा फ्रैक्चर हो गया था और वो पहले टेस्ट मैच से बाहर हो गए थे। उम्मीद की जा रही थी कि रोहित शर्मा दूसरे टेस्ट मैच में फिट हो जाएंगे और आपको खेलते नजर आएंगे, बट वो फिट नहीं हो सके और वो कल के मैच में नहीं खेलते नजर आएंगे। कल के मैच में भी केएल राहुल कप्तानी करते नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, और ओपनिंग बल्लेबाज शुभमन गिल कल ओपनिंग करते नजर आएंगे और उनके साथ ओपनिंग दूसरे छोर पे राहुल करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर के जो बैट्समैन चेतेश्वर पुजारा हैं और चौथे नंबर पर विराट कोहली। विराट कोहली हालांकि उम्मीद की जा रही है कि विराट कोहली के बल्ले से रन बरसेंगे और उम्मीद की जा रही है तो टेस्ट में शतक आएगा। पिछले मैच में पुजारा की बहुत अच्छी बैटिंग के कारण उनका शतक आया था और शुभमन गिल का भी शतक आया था। इंडिया पहली पारी में 404 और दूसरी पारी में दूसरी पारी में 258 रन बनाकर डिक्लेयर कर दिया था। वहीं bangladesh पहली पारी में 150 रन और दूसरे पारी पे 324 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी, जहां इंडिया को 188 रन से जीत मिली थी। वहीं कुलदीप यादव को मैन ऑफ द मैच से नवाजा गया था। bangladesh की तरफ से जाकिर हसन ने 100 रन मारे थे। उन्होंने बहुत ही अच्छी अपने डेब्यू मैच में बहुत ही अच्छी बैटिंग की थी। हालांकि उम्मीद की जा रही कि इंडिया दूसरा मैच भी जीतकर अपने नाम सीरीज करेगा। वनडे की सीरीज तो पहले वो हार चुका है, लेकिन टेस्ट सीरीज। ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।